हे गाइस, मेरा नाम है खान और आप देख रहे हैं Logic Trading. इस वीडियो में हम बात करेंगे एंट्री टाइप्स के बारे में, कैसे करके हम एंट्री ले सकते हैं एक बुलिश मार्केट में, एक बेरिश मार्केट में, किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है और कौन सा ऑर्डर ब्लॉक आपका वैलिड होता है, कौन सा नहीं होता है। और मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है जो कि मैंने रिसेंटली अपलोड की है, जहां पर मैंने बताया कि आपको कैसे करके अपने ऑर्डर ब्लॉक को आप फाइंड कर सकते हो, कौन सा ऑर्डर ब्लॉक आपका काम का होता है, कौन सा आपका नहीं होता है। अगर आपने नहीं देखी तो आप देख सकते हो और उसके बाद में आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको कैसे करके ऑर्डर ब्लॉक आइडेंटिफाई करना है और उस ऑर्डर ब्लॉक को टैप होने के बाद में हम लोअर टाइम फ्रेम में कैसे एंट्री लेते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो थोड़ा सा पहले डायग्राम से समझ लेते हैं। आप देख सकते हो जब मार्केट किसी भी हायर टाइम फ्रेम सप्लाई पे टैप होता है, जब मार्केट बेरिश होता है तो मार्केट में क्या होता है, एक लोअर टाइम फ्रेम में स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप से बनता है और ये एक लोअर टाइम फ्रेम स्ट्रक्चर है, ठीक है। और मार्केट क्या करता है, ये हम लास्ट स्विंग हाई है जो कि यहाँ पे ब्रेक हुआ और जब मार्केट लोअर टाइम फ्रेम में एक इंडिकेशन देता है, मार्केट इसको ब्रेक करता है, इसको चेंज ऑफ कैरेक्टर कहते हैं। अगर आप बॉस और चौक को नहीं जानते कि यह क्या होता है, मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाई है जो कि पहली वीडियो है, आप जाकर के उसको भी देख सकते हो। जब मार्केट चेंज ऑफ कैरेक्टर करता है, इसका मतलब ये एक इंडिकेशन देता है मार्केट एक्चुअल में नीचे की तरफ जाने वाला है। और मार्केट में क्या होता है, समटाइम मार्केट कुछ इस टाइप से करेक्टिवली नीचे की तरफ ब्रेक करता है, समटाइम ये आपका डायरेक्ट करता है। तो ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर। अगर मार्केट कुछ इस टाइप से ब्रेक करता है तो ये ज़्यादा वैलिड माना जाता है, ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी रहता है, क्योंकि इसके अबव हम इसको सेल कर सकते हैं। ये हमारा इंड्यूसमेंट होता है और इंड्यूसमेंट क्या होता है और ऑर्डर फ्लो क्या होता है, इस पर एक अलग से वीडियो आएगी जो कि इसके बाद में होगी। और अभी सिर्फ हम ये समझेंगे कि चौक और बॉक्स के बाद एंट्री कैसे ले सकते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और लोग बहुत गलतियां करते हैं कि उनको पता नहीं होता कि कौन से पॉइंट पे उनको बाय करना है, कौन से पॉइंट पे उनको सेल करना है। ये स्ट्रक्चर ब्रेक करेगी, इसको चेंज ऑफ करेक्टर कहते हैं। और ये ब्रेक होने के बाद में हमारा ऑर्डर ब्लॉक पॉसिबली यहाँ पर होगा और उसको हम वहाँ पे सेल कर सकते हैं। कभी मार्केट में क्या होता है, ऑर्डर ब्लॉक बहुत ऊपर होता है और कभी आपको मिडिल में मिल जाएगा, ये डिपेंड करेगा स्ट्रक्चर की स्ट्रेंथ के ऊपर। तो पहला वाला ऑर्डर ब्लॉक आपने देखा होगा कि काफ़ी बार यहाँ पे देखने को मिलता है, लेकिन इस ऑर्डर ब्लॉक में आपको नहीं सेल करना है। इसको बोलते हैं इंड्यूसमेंट या स्मार्ट मनी ट्रैप, इसको बोल सकते हैं। बट आपको यहाँ पे सेल नहीं करना है, आपको इसके अबव वाले पे करना है। इस हाई के अबव ही हमेशा सेल करना है। अगर इससे पहले करोगे तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। ये आपका पहली एंट्री यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगी और दूसरी एंट्री अगर आप पहली एंट्री मिस कर गए हो तो क्या होता है, मार्केट अगेन आपको एक अपॉर्चुनिटी देती है एंटर करने के लिए। मार्केट ने अगेन स्ट्रक्चर ब्रेक किया, ये हमारा ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाएगा। ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर जनरली जब मार्केट कंटिन्यूशन ऊपर की तरफ जाती है फिर नीचे की तरफ जाती है, उसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कहते हैं। और चेंज ऑफ करेक्टर जब मार्केट किसी भी सप्लाई या डिमांड पे टैप होती है और पहला मूव जो उसका होता है उसको चेंज ऑफ करेक्टर कहते हैं।
मार्केट ने जैसे ही ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, सेम थिंग यहाँ पे हमें अप्लाई करनी है। हमें पहले वाले पे नहीं सेल करनी है, हमें या तो मिडिल वाले पे सेल करनी है या फिर एक्सट्रीम वाले पे। दो ही पीओआई होते हैं जो आपके काम के होते हैं और आपको पता होगा ये सब चीज़ें क्योंकि मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना दी है। तो इस तरीके से तो आप सेल कर सकते हो जब मार्केट किसी भी सप्लाई जोन पे टैप करती है। अब ये सेम चीज़ अप्लाई होती है बुलिश मार्केट में, जब मार्केट किसी भी हायर टाइम फ्रेम पीओआई को टैप करती है बुलिश मार्केट में, तो क्या होता है, मार्केट आपको कुछ इस टाइप से प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा और इस टाइप से प्राइस एक्शन मिलेगा तभी हम वहाँ पे बाय या सेल करेंगे। उसके अलावा कुछ भी अगर रहेगा तो हम वहाँ पे उस एरिया को अवॉइड करेंगे। जैसे ही मार्केट यहाँ पे टैप हुई, यहाँ से एक रिएक्शन दिया ऊपर की साइड में, मार्केट ने क्या किया, अगेन ब्रेक हुई। हमें चाहिए चेंज ऑफ कैरेक्टर, जो कि पहला इंडिकेशन होता है मार्केट का रिवर्सल का। मार्केट ने जैसे ही इसको ब्रेक किया, ब्रेक होने के बाद में सेम चीज़ अप्लाई करनी है। मार्केट यहाँ से कंटिन्यू ऊपर जा रही है और ये करेक्टिव वे में जा रही है, तो हमें यहाँ पे बाय नहीं करना है। जैसे मैंने बताया आपको वहाँ पे बाय नहीं करना है, आपको बाय करना है जो आपका लोवेस्ट ऑर्डर ब्लॉक है, जो कि यहाँ पे, ठीक है। और सेम चीज़ अगेन मार्केट ने स्ट्रक्चर ब्रेक किया, इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर बोलेंगे। सेम चीज़ यहाँ पे करनी है, आपको यहाँ पे बाय नहीं करना है, पहले ऑर्डर ब्लॉक पे बाय नहीं करना है, या तो मिडल वाले पे बाय करोगे या एक्सट्रीम वाले पे। और वो भी कैसे आइडेंटिफाई करना है वो आपको पता है कि मैंने बता दिया है कि आपको ऑर्डर फ्लो देखना है कि जो ऑर्डर फ्लो आपका अनमिटिगेटेड होगा वही ऑर्डर ब्लॉक आपका काम का होगा। तो इस तरीके से आप इनमें एंट्री ले सकते हो फॉर बाय एंड सेल। जैसे जैसे market higher time frame POI पे आपकी टाइप होगी, वहाँ पे लोअर टाइम फ्रेम, तो इसी तरीके से आप उसमें लोअर टाइम फ्रेम में प्राइस एक्शन देख सकते हो और उसी के अकॉर्डिंग आप एंट्री ले सकते हो। ये बेसिकली एक चेंज ऑफ करेक्टर के बेस पे एंट्री है और एंट्री आपकी कई सारे टाइप की एंट्री होती है, जैसे आपकी फ्लिप के बेस पे हो गई, लिक्विडिटी स्वीप होती है, इक्वल हाई इक्वल लो, बहुत सारे बेसिस पे एंट्री होती हैं। बट मैं आपको वो एंट्री बता रहा हूँ जो सबसे ज़्यादा यूज़ होती है और ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। और आने वाले वीडियोस में हम एक एक करके सारी एंट्री टाइप्स के बारे में एक्सप्लेन भी करेंगे, जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि एक वीडियो में सारी चीज़ें कवर करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और उससे भी मुश्किल होता है कि आपको समझना। अगर आप एक एक चीज़ को स्टेप बाय स्टेप समझोगे, देखोगे तो ज़्यादा बेटर होगा आपके लिए भी और मेरे लिए भी इजी ये होगा कि मैं आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट एक डिटेल में दे पाऊँ। तो अब चलते हैं चार्ट पे और समझ लेते हैं कि कैसे करके इसको अप्लाई करना है और कैसे करके इसको ट्रेड करना है। और अगर आप चाहते हैं इसका स्क्रीनशॉट लेना, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको सेव कर सकते हो, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आप बाद में इसको देख भी सकते हो। तो ये मैंने Bank Nifty का चार्ट लिया पाँच मिनट का टाइम फ्रेम का। अगर आपने प्रीवियस वीडियो मेरा देखा होगा, वहाँ पे भी मैंने सेम एग्जाम्पल दिया था, जिससे कि आप इसको और ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे। वहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दिया था स्ट्रक्चर को मार्किंग करने का, पीओआई को आइडेंटिफाई करने का। अभी मैं उन्हीं पॉइंट्स पे आपको लोअर टाइम फ्रेम में एंट्री दिखाऊंगा, कैसे करके आप वहाँ पे एंट्री ले सकते हो, क्योंकि अगर मैं डिफरेंट चार्ट पे आपको दूंगा तो आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन अगर मैं सेम पॉइंट पे सेम चीज़ें बताऊंगा तो आपको काफ़ी ईजी टू अंडरस्टैंड होगा। तो सबसे पहले मार्क कर लेते हैं स्ट्रक्चर को, फिर उसके बाद में समझते हैं कि कैसे करके हम इसमें एंट्री ले सकते हैं। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखा होगा, ये मैंने हायर हाई किस टाइप से मार्क किए थे, क्योंकि ये हमारे जो है स्ट्रक्चर है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उसको देख सकते हो।
और फाइव मिनट का स्ट्रक्चर हम लेते हैं डे ट्रेडिंग के लिए, क्योंकि फाइव मिनट का स्ट्रक्चर डे ट्रेडिंग के लिए एक हायर टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं और वन मिनट का स्ट्रक्चर हम एंटी टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं। और ये वाला हमने हायर हाई हायर लो क्यों मार्क किए, आपको भी पता है कि ये मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया यहाँ पे, और ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर क्यों वैलिड है, क्योंकि इसका जो पुल बैक है ना ये वाला, ये काफ़ी बड़ा है प्रीवियस वाले पुल बैक से, इसलिए हम इसको हायर हाई कंफर्म करते हैं। और सेम चीज़ यहाँ पे ये सारे छोटे छोटे पुल बैक हैं, बट ये काफ़ी लार्जर है, तो यहाँ पे भी हम इसको वैलिड ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर भी कंसीडर कर सकते हैं जब ये मार्केट ब्रेक करेगी। और ये हमारा जो होगा ना, ये वैलिड पुल बैक होता है, इसको डीपर पुल बैक बोलते हैं। अगर इसके अब आप देखोगे मार्केट ने क्या किया, सेम स्टोरी की, ये छोटे छोटे पुल बैक हैं और फिर उसके बाद में एक डीपर पुल बैक दिया, और जब मार्केट ने एक डीपर पुल बैक दिया तब जा कर के हमारा स्ट्रक्चर कंफर्म हुआ, इसीलिए मैंने वहाँ पे जो है हायर हाई कंसीडर किया है। अभी जो हमारी रेंज है ना वो इस, इस लो से लेकर के इस हाई तक के बीच की है, तो ये हमारी रेंज अभी की है, और इससे पहले वाली अगर रेंज देखोगे तो वो यहाँ से यहाँ तक की है, ठीक है। तो ये मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता दिया है। तो अभी हम देखते हैं कैसे करके पीआई को आइडेंटिफाई करेंगे और उसको कैसे करके एंट्री लेंगे। अगर हम पहले स्ट्रक्चर की बात करें जहाँ से मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया है, और ये स्ट्रक्चर ब्रेक होने के बाद में जैसे मैंने बताया था प्रीवियस वीडियो में कि हमारे दो जोन होते हैं जहाँ पे मार्केट को हमें रिवर्सल या कंटिन्यूशन के लिए देखना है, और वो दो ही पीओआई आपके काम के होते हैं, बाकी कुछ नहीं होता है। और जो बीच के होते हैं वो तो बेकार होते हैं, सिर्फ आपको अनमिटिगेटेड पीओआई देखना है। तो इस केस में जो पहला पीओआई बना था वो यहाँ पे बना था डिमांड जोन पे एकदम एक्सट्रीम पे, और दूसरा जो पीओआई बना था वो यहाँ पे बना था। तो ये दो जो पीओआई बने थे वो आपके बाय के थे। अगर मल्टीपल पीओआई बनते हैं तब भी आपको दो ही पीओआई यूज़ करना है, और वो कैसे करेंगे वो मैंने आपको बता दिया है प्रीवियस वीडियो में। इस केस में आप पहला एंट्री तो आप यहाँ पे ले सकते हो, दूसरा एंट्री यहाँ पे ले सकते हो, लेकिन आपको दिक्कत यहाँ पे आती है कि अगर मान लो मेरा प्राइस यहाँ पे टैप हुआ तो उसको लोअर टाइम फ्रेम में कैसे करके एग्जीक्यूट करें, कैसे करके क्या चीज़ें देखें जहाँ पर हम इसको बाय सेल करें। तो चलिए इस पॉइंट पे हम देख सकते हैं वन मिनट में कि कैसे करके प्राइस ने रिएक्ट किया और कैसे चेंज ऑफ करेक्टर के बाद वहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। प्राइस ने जैसे ही यहाँ पे टैप किया और जैसे ही यहाँ पे मिटिगेट किया इस ऑर्डर ब्लॉक को, हमें यहाँ पे अलर्ट हो जाना है और हमें वन मिनट का स्ट्रक्चर पे नज़र रखनी है कि जैसे ही वन मिनट का स्ट्रक्चर चेंज होगा, जैसे ही हमें कंटिन्यूशन कोई भी रिवर्सल इंडिकेशन मिलेगा, हम यहाँ से बाय का पोजीशन देखेंगे। बट जैसे ही मार्केट ने टैप किया यहाँ से रिएक्शन मिलना शुरू हो गया है, बट यहाँ पे अभी भी कोई भी किसी भी टाइप का चेंज ऑफ करेक्टर नहीं हुआ है। अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, जो हमारा फर्स्ट इंटरनल हाई है वो ये है, जो कि ब्रेक होना ज़रूरी है, और ये ब्रेक होगा तभी जा कर के हम चेंज ऑफ करेक्टर इसको कंसीडर कर सकते हैं। अगर मार्केट इसको ब्रेक नहीं करता है और पुल बैक करके नीचे जाता है तो फिर क्या करेंगे हम, ये वाला हाई यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे और ये हमारा चेंज ऑफ करेक्टर हो जाएगा। बट देखते हैं कि मार्केट कहाँ पे इसको क्रिएट करता है और कैसे करके रिएक्ट करता है इस लेवल पर, और हम कैसे करके इसको बाय कर सकते हैं।
अब जैसे ही मार्केट ने यहाँ पे इसको टैप कर दिया, हमें वेट करना होगा कि या तो ये इसको ब्रेक कर दे, अगर ये ब्रेक नहीं करता है, ये हमारी डिमांड फेल हो जाती है, तो मार्केट इस एक्सट्रीम पे आए और यहाँ पे कोई भी चेंज ऑफ करेक्टर देगा। जैसे मान लो ये फेल हो गई हमारी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मार्केट यहाँ पे टैप हो और यहाँ पे टैप होने के बाद में अगर कोई भी रिवर्सल यहाँ पे इंडिकेशन देगी मार्केट, और उसके बाद में हम बाय करेंगे। पहले वाले पे हमें बाय नहीं करना है, एक्सट्रीम पे बाय करना है, ठीक है। तो ये हमारी बाय एंट्री होगी, यहाँ पे बाय वैलिड सेटअप होगा। बट देखते हैं कि यहाँ पे प्राइस में क्या रिएक्शन होता है, कैसे करके यहाँ पे एंट्री पॉसिबल हो सकती है, नहीं हो सकती है। और अभी क्या हुआ, मार्केट ने इस स्ट्रक्चर को ब्रेक कर दिया, ये हमारा चेंज ऑफ करेक्टर होगा। और काफ़ी लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि ये तो डिमांड यहाँ से ब्रेक कर दी। डिमांड ब्रेक होने का मतलब ये होता कि वो एकदम से फेल हो गई या कुछ भी ऐसा हो गया। अगर मार्केट मार्केट में ये डिमांड क्यों फेल हुई है, ये इसका एक लॉजिक है, इसका एक रीज़न होता है, क्योंकि यहाँ पे कोई बड़े टाइम फ्रेम में कोई इंड्यूसमेंट नहीं था जिसकी वजह से मार्केट ने उसको स्वीप किया। ये थोड़ी सी एडवांस चीज़ें हैं जो मैं आने वाले कुछ वीडियोस में बताऊंगा, बट यहाँ पे आप ना थोड़ी सी चीज़ों को बस ऐसे करके समझ सकते हो कि चेंज ऑफ करेक्टर कैसे करता है काम और उसको कैसे करके एंट्री लेनी है, क्योंकि ये जो चीज़ हुई है ना, ये बहुत एडवांस चीज़ें हैं, मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि यहाँ पे जैसे ही प्राइस टैप होता है, मार्केट को इंड्यूसमेंट चाहिए होता है। जैसा कि मैं बता रहा था कि मार्केट में हम कभी भी डायरेक्ट बाय नहीं करते हैं, मार्केट में हमें चाहिए इंड्यूसमेंट, तभी हम जा कर के उसको बाय करते हैं इस टाइप से। तो सेम चीज़ें हमें हायर टाइम फ्रेम में भी चाहिए होंगी। यहाँ पे अगर देखोगे तो ये सिंगल लेग थी, यहाँ पे कोई इंड्यूसमेंट नहीं था, इसीलिए क्या करती है मार्केट उसको लो जो होता है हमारा उसका स्वीप करती है लिक्विडिटी, और उसके बाद में चेंज ऑफ करेक्टर देती है, उसके बाद में हम उसको बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसको समझ सकते हो। तो ये पहला हमारा चेंज ऑफ करेक्टर हो गया, बट यहाँ पे हम अभी इसको बाय नहीं कर सकते, हमें चाहिए यहाँ पे लिक्विडिटी स्वीप या फिर इंड्यूसमेंट, तभी हम इसको बाय कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करेंगे प्राइस एक्शन को बिल्ड होने का, उसके बाद में हम यहाँ से पॉसिबल बाय या सेल एंट्री देख सकते हैं। गलती करते हैं काफ़ी लोग, जैसे चेंज ऑफ करेक्टर हुआ उन्होंने कोई भी ऑर्डर ब्लॉक मार्क किया, जैसे मान लो ये जोन मार्क कर लिया या फिर इससे ऊपर वाला मार्क कर लिया, जैसे ये वाला ऑर्डर ब्लॉक, और यहाँ पे बाय कर लेते हैं। ये कोई वैलिड तरीका नहीं है। मार्केट एक पुल बैक लेती है, यहाँ पे थोड़ा सा स्मार्ट मनी के जो ट्रेडर्स होते हैं उनको ट्रैप करती है मार्केट, और उसके बाद में ही मार्केट ऊपर या नीचे जाती है। अभी हमें क्या करना है, हमें वेट करना है प्राइस एक्शन पूरा बिल्ड होने का, ऐसे करके जाए, इस हाई को ब्रेक करे, फिर नीचे आए, और फिर ये लो हमारा क्या करेगा, इंड्यूसमेंट का काम करेगा, और इसके नीचे जो भी ऑर्डर ब्लॉक होगा हम वहाँ पे इसको बाय कर लेंगे, ठीक है। तो देखते हैं अभी क्या होता है यहाँ पे। अभी आप देख सकते हो मार्केट ने इसको ब्रेक कर दिया। और दूसरी चीज़ ये, ये जो ब्रेक किया ना, ये इंटरनल स्ट्रक्चर है, और यहाँ पे ब्रेक होने का मतलब ये नहीं होता कि स्ट्रक्चर ब्रेक हो गया, ये अभी भी हमारा जो बाय है ना वो बॉटम पे ही है, जो ऑर्डर ब्लॉक बनेगा वो यहाँ पे बनेगा। ये वाला क्यों मार्क किया, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस है, इससे प्रीवियस वाला करोगे वहाँ पे इम्बैलेंस नहीं है, इसलिए ये वाला हमने ऑर्डर ब्लॉक मार्क किया है फॉर बाय।
और यहीं पे हम इसको बाय करेंगे और ये जो लो होगा हमारा, ये एक इंड्यूसमेंट का काम करेगा। इंड्यूसमेंट का मतलब होता है लोगों को इंड्यूस करना फॉर बाय, क्योंकि काफ़ी लोग क्या करते हैं गलती, वो इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंसीडर कर लेते हैं कि ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, ये चौक हो गया, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, और लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे बाय करना स्टार्ट कर देते हैं। और यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी, हर एक स्ट्रेटेजी ट्रैप हो सकती है। ये मत सोचो कि स्मार्ट मनी कर रहे हैं तो वो एकदम बैंक्स वाली स्ट्रेटेजी है, एकदम हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। हर स्ट्रेटेजी वर्किंग नहीं हो सकती और हर स्ट्रेटेजी में लॉस भी होता है, प्रॉफिट भी होता है, बट डिपेंड करता है किस स्ट्रेटेजी से कितना एज है, आपको कितना सूटेबल है। तो काफ़ी लोग गलती ये करते हैं कि इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंसीडर कर लिया, अब लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको बाय देखेंगे, यही तो ट्रैप होता है। लोग क्या करेंगे, यहाँ पे बाय करेंगे ऐसे करके, बट मार्केट कभी भी रैंडमली ऐसे नहीं जाएगा, मार्केट आपको ट्रैप करके ही ऊपर या नीचे जाएगा। हमें क्या करना है, या तो इसके लो नीचे बाय करें या फिर ये पूरा ट्रैप हो जाए उसके बाद कंफर्मेशन लेते हैं। हमें हमेशा लिक्विडिटी स्वीप होने के बाद, ट्रैप होने के बाद में ही बाय या सेल करनी है। तो अभी देखते हैं हमारा जो जोन है वो यहाँ पे है, एक्सट्रीम पे है, और हम यहाँ पे बाय कर लेंगे इसको और स्टॉप लॉस इस लो के नीचे डाल देंगे। और टारगेट जो हमारा रहेगा, एटलीस्ट जो हमारा टारगेट रहेगा मिनिमम, वो यहाँ पे रहेगा, क्योंकि ये हमारा मेजर हाई है और मेजर हाई को ही हम टारगेट करते हैं। तो अभी देखते हैं क्या पॉसिबल हो सकता है यहाँ से। ये हमारी जो एंट्री है वो यहाँ पे एक्टिवेट हो चुकी है। क्यों? क्योंकि मार्केट ने इस जो भी यहाँ पे बायर्स थे जो ऑर्डर ब्लॉक पे बाय करते हैं, सिर्फ ऑर्डर ब्लॉक को देख करके बाय करते हैं, मार्केट उनको भी ट्रैप करती है। यहाँ पे हर एक स्ट्रेटेजी ट्रैप हो सकती है, बट आपको अपना दिमाग खुला रखना है कि कहाँ पे लिक्विडिटी है और लिक्विडिटी का स्वीप होने के बाद में ही बाय या सेल करना है। और जैसे ही यहाँ पे देखा काफ़ी लोगों ने यहाँ पे बाय किया इसको ऑर्डर ब्लॉक कंसीडर करके, यहाँ से मार्केट ने जो रिएक्शन दिया वो इसी वजह से दिया है। और उसके बाद में मार्केट इन सब के स्टॉप लॉस कलेक्ट किए और उसके बाद में ही मार्केट के जो चांसेस होते हैं ना ऊपर जाने के, वो यहीं से होते हैं ज़्यादातर केसेस में, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको बाय करेंगे, टारगेट अपना ये रखेंगे, ये वन रेशियो फाइव का टारगेट है जो कि काफ़ी एक नॉर्मल वन रेशियो फाइव रहता है Smart Money Concept में, ठीक है। तो अभी देखते हैं क्या पॉसिबल होगा। और अगर मार्केट हमें दूसरी अपॉर्चुनिटी देती है, हमें सेम सिचुएशन फॉलो करनी है, जैसे कि मैंने बताया, मार्केट क्या करे, स्ट्रक्चर ब्रेक करे, लो ले इसका, फिर हम बाय कर सकते हैं। तो यही सिचुएशन हमें कंटिन्यू फॉलो करनी है। तो अभी देखते हैं क्या पॉसिबल होगा इसमें, ठीक है। तो अभी के आप प्राइस एक्शन में देखोगे तो मार्केट ने क्या किया है, अगेन अब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर जो हुआ ना एक्चुअल में, वो अब जा करके हुआ है। ये हमारा कंप्लीट ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ। अगर हम ऑर्डर फ्लो की बात करें तो ये हमारा ऑर्डर फ्लो है। इसका मतलब क्या हुआ, नेक्स्ट जो मूव आया वो इसने इसको मिटिगेट कर दिया। तो यानी कि यहाँ का जो अभी ऑर्डर ब्लॉक होगा ना वो हमारे किसी काम का नहीं है। लेकिन अगर हम ऊपर वाला मार्क करें तो ये वाला अनमिटिगेटेड है, यानी कि इस वाले ने इसको मिटिगेट नहीं किया है। ये बिग जो आई हैं, कैंडल्स आई हैं, इनको इसने टैप नहीं किया है। इसका मतलब क्या हुआ, कि यहाँ पे जो भी ऑर्डर ब्लॉक बनेगा वो हमारा हाई प्रोबेबिलिटी होगा और हम वहाँ पे क्या है एक रिस्क ले सकते हैं बाय के लिए। और ये ऑर्डर ब्लॉक मैंने क्यों कंसीडर किया है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस भी है और प्रॉपर इम्बैलेंस होना ज़रूरी है। आप कहीं भी रैंडमली ऑर्डर ब्लॉक को मार्क नहीं कर सकते बिना इम्बैलेंस के, ठीक है। और ये वाला जो लो होगा हमारा, ये हमारा लिक्विडिटी का काम करेगा और इस लिक्विडिटी के नीचे हम क्या करेंगे, इसको बाय करेंगे। आप या आप कह सकते हो इंड्यूसमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपनी नेक्स्ट एंट्री रखेंगे बाय की, स्टॉप लॉस इस लो के नीचे डाल देंगे जो कि काफ़ी सेफर रहेगा, इस लो के नीचे डालेंगे और टारगेट अपना सेम रहेगा। इस केस में भी आपको ऑलमोस्ट साढ़े चार परसेंट आपको प्रॉफिट इसमें दिखा रहा है। और अभी देखते हैं क्या पॉसिबल हो सकता है यहाँ से। अगर आप देखोगे मार्केट जैसे ही ओपन हुई और ओपन होने के बाद में मार्केट ने ऑर्डर ब्लॉक को फिल किया और फिल करने के बाद में एकदम से शूट कर गई अप साइड की तरफ। तो ये क्या हुआ, ये एंट्री क्यों काम करी और ये वाले ऑर्डर ब्लॉक क्यों काम नहीं किए, आपको पता चल गया होगा। क्योंकि ये जो पहला ऑर्डर ब्लॉक होता है वो स्मार्ट मनी ट्रैप होता है, जो कि स्मार्ट मनी ट्रेडर्स होते हैं वो वहाँ पे बाय करते हैं। और आपको हमेशा नीचे वाले ऑर्डर ब्लॉक पे ही काम करना है और उसी के बिहाफ से आप यहाँ पे काफ़ी अच्छे ट्रेड ले सकते हो। मार्केट अगर ऊपर और भी ज़्यादा एंट्री देता है तो आप और भी ज़्यादा एंट्री यहाँ पे पॉसिबल कर सकते हो, सेम सिचुएशन फॉलो कर सकते हो। अगर आप ऊपर टॉप पर देखोगे सेम चीज़ें हैं, मार्केट जैसे जैसे ऊपर जाएगी हम यहाँ पे बाय या सेल कर सकते हैं। ये हमारा पहला लो हो गया क्योंकि इसने इसको माइनर स्ट्रक्चर ब्रेक किया, ये हमारा छोटा सा पुल बैक हो गया और ये वाला हमारा ऑर्डर ब्लॉक हो गया। अब ये ऑर्डर ब्लॉक हम पूरा इसलिए ले रहे हैं क्योंकि यहाँ प्रॉपर इम्बैलेंस भी है और इस लो के नीचे हम इसको बाय भी कर सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ पे नीचे आती है तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाय करेंगे, स्टॉप लॉस इसके नीचे डालेंगे। अगर मान लो क्या होता है इन केस अगर ये ऑर्डर ब्लॉक फेल हो जाता है तो हमें क्या करना है, तो हमें क्या करेंगे, हम अपने जो डाउन साइड वाला होता है वहाँ पे हम इसको बाय करेंगे और ये फेल होने के बाद में हम क्या इसको सेल की अपॉर्चुनिटी भी देखेंगे। जैसे मान लो रिएक्शन दिया और मार्केट ने इसको फेल कर दिया, फिर क्या करेंगे, हम इसको सेल देखेंगे। कब सेल देखेंगे, ये हाई ब्रेक हो जाएगा, कोई ऑर्डर ब्लॉक यहाँ पे टैप हो, हम इसको सेल देखने लगेंगे। और कब तक सेल देखेंगे, जो हमारा एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक होगा, जैसे यहाँ तो टैप हो गया, अगर कोई ऑर्डर ब्लॉक यहाँ पे होता या कुछ भी होता तो हम यहाँ से इसको यहाँ तक सेल भी पकड़ लेते, यानी कि हम दोनों साइड प्ले कर सकते हैं। बट आपको क्या है, कॉन्सेप्ट का ध्यान रखना है, फॉलो करना है। बट ये चीज़ सारी चीज़ें एक दिन में नहीं आएंगी, ये थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस होंगी, टाइम लगेगा, उसके बाद में ही जाकर ये सारी चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। तो अभी देखते हैं क्या यहाँ पे पॉसिबल सिनारियो हो सकता है। ठीक है, मार्केट ने क्या किया, इसको टैप किया और टैप करने के बाद में मार्केट ने ऊपर रिएक्शन दिया। और अब क्या हुआ कि हम इसको जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगी हम अपना प्रॉफिट या स्टॉप लॉस जो है उसके हिसाब से हम उसको आ, आगे की तरफ मूव करते चले जाएंगे, ट्रेल करते चले जाएंगे और इसी हिसाब से हम अपनी ट्रेड को आगे सिक्योर करते चले जाएंगे।
अभी जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगी हम वैसे वैसे करके अपना जो स्टॉप लॉस है वो ट्रेल करते चले जाएंगे और उसको हम अब इस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं। तो बेसिकली क्या होता है, आपको चीज़ों का दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है और उसी के बिहाफ पे आप ट्रेड ले सकते हो। और इस तरीके से मार्केट जो है ऊपर जाती है और इसी तरीके से आपको फॉलो करना है, बट आपको कहीं भी रैंडमली नहीं करना है, आपको एक स्पेसिफिक जोन पे ही करना है। आपको पहले एक पीओआई आइडेंटिफाई करना है, एक ऑर्डर ब्लॉक आइडेंटिफाई करना है हायर टाइम फ्रेम में। और अगर आप डे ट्रेडर हो तो आप पाँच मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हो, अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हो तो उसके हिसाब से अलग-अलग टाइम फ्रेम होते हैं, उनको फॉलो कर सकते हो, जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। और उसके बाद में एंट्री कैसे लेनी है वो मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया है। ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए, इतना ज़्यादा क्लियर और एकदम लॉजिकल हर एक चीज़ आपको एक्सप्लेन की है, कोई भी यहाँ पे डाउट नहीं होने वाला आपको। I hope आपने बहुत कुछ सीखा होगा इस वीडियो में। अगर वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो तो आप इसको लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक एक ट्रू सिस्टम पहुँचे, एक सही एजुकेशन लोगों तक पहुँचे जो स्मार्ट मनी कर रहे हैं या करने का सोच रहे हैं। और अगर कोई भी रिटेल्स पैटर्न पे काम कर रहा है तो उनको भी ये ज़रूर देखना चाहिए कि हम सेम एफर्ट में, सेम मेहनत में हम एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड भी यहाँ से गेन कर सकते हैं और कैसे करके हम ट्रैप होते हैं और कैसे करके हम उन चीज़ों से बच सकते हैं। ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। मैं जल्दी मिलूंगा आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and happy trading.